हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका World's Mysterious Gyan में स्वागत है। दोस्तों, आज आपको Living Root Bridge के बारे में बताने वाले हैं। Living Root Bridge भारत के पूर्वोत्तर राज्य मेघालय के दक्षिणी भाग स्थित स्थानीय जनजाति के लोगों द्वारा जीवित वृक्षों की जड़ों से बनाए गए पुल हैं। जीवित वृक्षों की जड़ों को अनुवर्धित कर इन्हें जलधारा के आर पार एक सुदृढ़ पुल में परिवर्तित कर देते हैं। समय के साथ ये और भी मजबूत हो जाते हैं। ये पुल मेघालय के चेरापूंजी, नोन ग्रेट, लासिउ आदि स्थानों पर देखे जा सकते हैं। मेघालय के जनजातीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग यहाँ उगने वाले वृक्षों की जड़ों और शाखाओं को एक दूसरे से संबंध कर पुल का रूप दे देते हैं। इस प्रकार के पुल ही जीवित जड़ पुल कहलाते हैं। इनको बनाने में रबड़ फिंग वृक्ष की हवाई जड़ों का प्रयोग किया जाता है और इनका निर्माण खासी एवं जयंतिया जनजाति के लोग ही किया करते हैं। हम इस पेड़ को रबड़ के पेड़ की श्रेणी में भी मान सकते हैं। ऐसे पुलों में से कुछ की लंबाई सौ फुट तक होती है, जहां खासी लोग को ज़रूरत होती है इस पेड़ की जड़ों को वे दिशा देते हैं और काफ़ी समय भी बहुत सालों में जाकर ये पेड़ इस स्थिति में आ जाते हैं कि दोनों किनारों के पेड़ों की जड़ें आपस में बंध जाती हैं। ये इतने जानदार भी होते हैं कि पचास लोगों का वजन एक साथ सह सकते हैं। ऐसे सेतु नागालैंड में भी मिलते हैं। भारत के अलावा इंडोनेशिया में जेम्बांटन आकार द्वीप पर, सुमात्रा और जावा के बंतेन प्रांत में बदुई लोग द्वारा भी ऐसे सेतु बनाए जाते हैं। इसी प्रकार की और वीडियो के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।